भारतिय जनता पार्टी की प्रत्याशी डॉक्टर अशोग तवर ने कानावाली विधान सबक शेत्र के कहीं गाउं का दौरा किया सभी गाउं में पहुचने पर अशोग तवर का जोड़दार स्वागत किया गया मंच के जरीर लोगों को संबोधित करते हुए अशोग तवर ने जहां केंद्र और प्रदीश सरकार की नितियों के बारे में ग्रामीनों कुछ जानकारी दी तो वहीं विपक्षी पार्टियों पर भी अशोग तवर ने जम कर निशाना साधा तक मोदी जी नहीं आए लोगों को पीने का पानी उन्हें गरों में सोचाले तक नहीं होते थे लोगों की पकी छत नहीं थी उनको भौझन समय पर नहीं मिलता था तो ऐसा देश जो है आज के विपक्षन जब उनको 55 साल मौका मिला तो वैसा देश उन्होंने बनाया और मोदी जी के नेत्रितम में आज विक्सित भारत बनाने का संकल्प चल रहा है दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक महाशक्ती अगले पांच वर्ष में भारत वर्ष ब जो गारंटी है उसका साथ दें इस दोरान अशकतवर ने कॉंग्रिस पर निशाना साथती हुए कहा कि कॉंग्रिस को जनता ने नकार दिया है और लगातार जनता बीजेपी के पक्ष में माहौल बना रही है और सिरसा ही नहीं पूरे प्रदेश में और देश में जनता 65 दिनों में एक तरफा माहौल है भारतिय जिनता पार्टी बड़ी जीत की और अगरसर है सिरसा से लेकर के दस की दस लोग सबा सीटे हम बड़े बहुमत के साथ जीतेंगे इस दोनान समिधान बदलने के मुद्धे पर डॉक्टर अशुक तवर ने कॉंग्रेस को आड़े हातो लिया और कहा कि कॉंग्रेस दली तेवं पिछडी जाती की विरोधी है दो बार जनता इनको नकार चुकी है और अब तीसरी बार की तयारी है 2024 में कॉंग्रेस इस तरह सी डूब रही है कि उन्हें तिनके का भी सहारा नहीं मिलेगा कॉंग्रेस की 40 सीटे भी नहीं आ रही हैं डॉक्टर तवर ने कहा कि अब कॉंग्रेस मुख भारत होगा और देश तरक्की के पत पर आगे बढ़ेगा कि अब लेखिए माङतमागंधी जी उनके कह था यजिए कांग्रेस को बंदकर दड़क्र खतम कर दो कांग्रेस का होगी देशका सहरीदान को कुछ नहीं और देशका सहरीदान तो लागू इन्होंने नहीं किया यह बाबा साब के कटर विरोधी रहे यह दलित विरोधी रहे यह पिछडी जातियों के विरोधी रहे इन्होंने जो पीछे लोग थे उनको कभी आगे आना ही नहीं दिया तो ऐसी तागतों को मैं समझता हूँ कि लोग दो बार इनको रिजेक्ट कर चुके इनको इनके उपर से विश्वास अट गया और अब तीसरी बार की तेहरी है तो इसलिए खत्रे में ये खुद हैं और ये कभी किसी का सारा लेते हैं कभी किसी का और डूबते को तो ये ऐसे डूबने वाले हैं दोजार चोविस में इनको तो तिनके का सारा भी नहीं मिल रहा है